दोस्तों नमस्ते, आप सभी का the young kisan channel पर एक बार फिर से स्वागत है। भाई अगर जीरा के 14 मार्च 2024 के भाव की बात करें तो इसमें जो है गिरावट का रुख जो है देखने को मिला और मंडियों में जो आवक बढ़ी और कम मांग थी उसका जो असर है भाव पर देखने को मिला और भाव में जो है गिरावट रही। जीरा का मार्च का वायदा भाव पच्चीस हज़ार सात सौ पर बंद हुआ, आठ सौ पचानवे रुपये गिरावट रही। अप्रैल का वायदा भाव चौबीस हज़ार चार सौ चालीस से बंद हुआ, सात सौ तीस रुपये की जो है गिरावट देखने को मिली। देश भर के अलग अलग मंडियों में भी जीरा का जो भाव है उसमें गिरावट का रुख ही दोस्तों देखने को मिला। उंझा मंडी में जो है नए जीरे की जो दैनिक आवक है फिलहाल ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही, उसमें ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं देखने को मिल रही। लेकिन मौजूदा वक्त में उंझा मंडी में जीरे की जो आवक है सैंतालीस से पचास हज़ार बोरी के बीच चल रही है, जो कि व्यापारिक अनुमान से कम है, यानी कि ज़्यादा आनी चाहिए। जानकार बता रहे हैं कि भाव कम होने की वजह से किसानों ने जो माल है उसे भेजना रोक दिया है, यानी कि आवक रोक दी है। और गुजरात की मंडियों में जो है नए जीरे की जो आवक है वो आज जो है अठहत्तर हज़ार बोरी की रहेगी, जबकि एक दिन पहले ही जो आवक थी वो तिरानवे हज़ार बोरी से ज़्यादा की देखने को मिली थी। दैनिक आवक कम रही, लेकिन वायदा भाव में जो है भाव घटे और उत्पादक केंद्र की जो मंडियाँ थी वहाँ पर जीरे का जो भाव है चार सौ से पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल मंदा बोला गया। फिलहाल बड़ी तेज़ी की कई जानकार बता रहे हैं संभावना नहीं है, क्योंकि होली के बाद जो है राजस्थान की मंडियों में भी जीरा की आवक जो है उसमें इजाफा देखने को मिलेगा। अलग अलग मंडियों में भी जो है जीरा के भाव में गिरावट का रुख जो है देखने को मिला। मेड़ता सिटी मंडी में भाव छः सौ सात सौ रुपये गिर गए। लेवाली हालांकि ठीक रही, पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार का भाव रहा, तीन हज़ार बैग के राइवल देखने को मिले। मुंबई मंडी में जीरा का भाव तीस हज़ार से लेकर बत्तीस हज़ार देखने को मिला। वहीं जो है बेस्ट cumin चालीस हज़ार से लेकर बयालीस हज़ार का भाव देखने को मिला। जोधपुर मंडी में चार सौ से पाँच सौ रुपये जीरा का भाव टूटा, चौबीस हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार का भाव रहा, एक हज़ार से पंद्रह सौ बैग की जो अराइवल देखने को मिली। जामनगर मंडी में हालांकि भाव समान रहे, लेवाली ठीक रही, चौदह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार का भाव रहा, पाँच सौ बैग की अराइवल देखने को मिली। दोस्तों अगर उंझा मंडी के भाव की बात करें भैया, तो उंझा मंडी में जो है जीरा के भाव में गिरावट देखने को मिली। अलग अलग क्वालिटी के मुताबिक जो है जीरा का भाव चार सौ से पाँच सौ रुपये मंदा देखने को मिला। हल्की क्वालिटी का भाव तेईस हज़ार पाँच सौ से चौबीस हज़ार, मीडियम क्वालिटी चौबीस हज़ार पाँच सौ से पच्चीस हज़ार पाँच सौ, बेस्ट सत्ताईस हज़ार सत्ताईस हज़ार पाँच सौ, एक्स्ट्रा उनतीस हज़ार से बत्तीस हज़ार पाँच सौ। आवक सैंतालीस हज़ार बैग की रही। इसबगोल का भाव सत्रह हज़ार से बीस हज़ार पंद्रह सौ बैग की अराइवल रही। अजवाइन का भाव मीडियम क्वालिटी तेरह हज़ार से चौदह हज़ार, बेस्ट चौदह हज़ार से सोलह हज़ार, सुपर ग्रीन सोलह हज़ार सत्रह हज़ार, एक्स्ट्रा सुपर ग्रीन गोल्ड सोलह हज़ार से अठारह हज़ार चार सौ बोरी के अराइवल देखने को मिली। सौंफ का भाव जो है ग्यारह हज़ार से बारह हज़ार, मीडियम बारह हज़ार पाँच सौ से चौदह हज़ार, बेस्ट पंद्रह हज़ार से अट्ठारह हज़ार, एक्स्ट्रा ग्रीन पच्चीस हज़ार से बत्तीस हज़ार, दस हज़ार बैग की अराइवल जो है देखने को रही। रोजाना भाव की जानकारी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप की सेवा से भी ले सकते हैं। इसका नंबर आपकी स्क्रीन पर है, साथ ही हमने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी दे रखा है। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, दूसरे के तक शेयर जरूर कीजिएगा। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान। दोस्तों नमस्ते।